सबी समाने साथियों को साधर पड़ा हम समाने साथियों मैं नभीन त्यागी आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं हमारे साथ सुजीत पठेल जी है बहुत-बहुत स्वागत है आपका समाने साथियों आज हम सुजीत जी से जानेंगे कि वर्मी कंपोस्ट कैसे तयार करत तो सुझी जी बताईए वर्मी कमपोस्ट हम कैसे त्यार करते हैं निकालने के बाद हम गोवर को इस बेड में डालने के बाद इसमें फ़ेंग किच्वे डालते हैं इसकोचा बनादेते हैं । इसमें कुछे के अंतर होते हैं प्यूज्स ए हमारा अर्गिनिक घ्रक तुन होता है क्यों इसे क्योक्त में यूज करनी का स्कॉज लिए बहुत ही अच्छी प्रागती है के जो है इनको ठीतां हो जाता है सबसे पहले आप गोबर को आप डाल देते हैं मुर्गी के बाड़े में मुर्गी पाले हैं मुर्गिया उनको छितर देती है और वह जो है उसका सारे गैस निकल जाता है उसके बाद आप बेढ दिए बेढ़ने के बाद इसमें आप केचुवा डाल दिये केचुवा क्या रेट में मिला था आपको 400 रुपए केजी मिलता है में 400 रुपए केजी गोबर सहीद तो आपको जितना बनाना उतना खरीदना पड़ेगा कि बस किलो खरीद के डाल दी आपके आफ सकता निसार चाहे कितने दिन में तयार हो जाएगा तो जैसे यह चाहे है यह बेड खरीदे हैं जी बेड हमारा थाड़े पंदर सोपर है खरीद कर आया है और अधर भी एक सेट अप कि वह दिखाई ज़रा एक देख सकते हैं हमारा फ्री आपकास्ट है इसे बस पॉल्थीन लगाकर हमें ऐसे सेट इसको तयार कर सकते हैं तो इसमें आप एट लगा और हमारा शरप निकल जाएगा कि दूखने बढ़ते रहते हैं इंका इसी में बढ़ता रहता है इसको जहां भी डालेंगे एच्छे मेने में अपना थे वा दूना हो जाते हैं यह ना जिस खेत में जाएंगे जहां पर आप इनकी संख्या बढ़ती रहेगी दो महीने में कि छोड़कर इसे मार्किट में असानी से 10 रुपय के जी बेचा जा सकते हैं अगर आप खुद कर सकते हैं तो आप पूरा उसमें बचा सकते हैं इसमें बहुत जादा लागत नहीं जो आपका समय लगेगा जो मेहनत लगेगा बस वही है केचुवा एक बार खरीदे उससे बढ़ता रहेगा यह भी नहीं है कि आमरा आज नहीं विका तो इसे कोई दिक्कत है इसे आप श्टूर करकर रख सकते हैं जब इच्छा हो तब बे बहुत बहुत धन्यमाद आपका नमस्कार